हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई वीडियो पर। तो आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसा कि आप थंबनेल देखकर समझ गए होंगे कि जल्द होगा हर पंचायत का एक ग्राम सचिवालय में सिलेक्शन। तो यानी कि दोस्तों, जो योगी जी द्वारा नई भर्ती की गई थी, उस भर्ती में बहुत सारी सीटें ऑलरेडी पेंडिंग हैं। तो अब उन सीटों पर किसका चयन होगा, ये सारी चीज़ आपको आज की इस वीडियो में पता लगने वाला है। तो जिनको भी नौकरी चाहिए वो ये वीडियो को ज़रूर देखें और वीडियो में कैसे सिलेक्शन होगा बाकी के जो बचे पदों पर, वो सारी बातें आज के इस वीडियो में हम आपसे करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो पे अगर आप नए हैं तो वीडियो को ज़रूर देखें और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि यहाँ पर ऐसी वीडियो हमेशा आपके लिए प्रोवाइड की जाती है। तो मित्रों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो welcome to my YouTube channel में एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का। जल्द होगा हर पंचायत का अपना ग्राम सचिवालय। ये दोस्तों देख सकते हैं पेपर की इंफॉर्मेशन है और ये जो है हिंदुस्तान पेपर की न्यूज़ है। यहाँ पर देख सकते हैं लखनऊ विशेष संवाददाता की तरफ से एक रिपोर्ट जारी की गई है, जिसमें ये कहा गया है मित्रों कि प्रदेश में नई सरकार के गठन के साथ ही जल्द ही राज्य के हर ग्राम पंचायत का अपना ग्राम सचिवालय होगा। इस ग्राम सचिवालय में पंचायत सहायक, बैंकिंग सखी और ग्राम प्रधान भी मौजूद होंगे। ये ग्रामीण को सिर्फ ना सरकारी योजनाओं के लाभ पाने के लिए आवेदन पत्र उपलब्ध कराएँगे, बल्कि इस बात का भी उनको मार्गदर्शन कराएँगे कि ग्रामीण पंचायत में संबंधित अन्य समस्याओं का निराकरण होगा। मुख्यमंत्री पद द्वारा दूसरी बार शपथ लेने के बाद योगी आदित्यनाथ जी ने सरकारी विभागों में ये अफसरों के लिए निर्देश दिया है कि उन्होंने तीन बिंदुओं को पंचायती राज विभाग को भी ये काम करने का अवसर दिया है। तो मुख्यमंत्री जी की तरफ से ये निर्देश है कि जो सचिवालय है इसकी स्थापना की जाए और शीघ्र पूरे किए जाएं। इनमें से पंचायत सहायकों की तैनाती प्रक्रिया जल्द पूरी की जाए, यानी कि जो प्रक्रिया जो अधूरी है, जिसमें से अभी पद खाली हैं, वो भी भरने का प्रावधान किया जाए। हर महीने राजस्व ग्राम जो है ग्राम विकास के द्वारा पंचायती राज विभाग में समन्वय से हर पंचायत में चौपाल आयोजित किए जाएंगे। पंचायती निदेशक जो अनुज झा हैं, उन्होंने हिंदुस्तान को बताया, ये हिंदुस्तान की पेपर है मित्रों, कि मुख्यमंत्री ने निर्देश दिया है कि विभाग में मिल चुके तीनों बिंदुओं पर कार्रवाई शुरू हो गई है और अब तक चालीस हज़ार जो ग्राम पंचायत हैं वहां पर सचिवालय बन चुके हैं।
जिनमें से इंटरनेट युक्त कंप्यूटर, फर्नीचर और अन्य व्यवस्थाएं भी पूरी कर ली गई हैं। कुल अठारह हज़ार एक सौ नवासी ग्राम पंचायतें हैं। यानी कि मित्रों, अभी जो अवशेष हैं उनको काम करने के सख्त आदेश दिए गए हैं। तो इस प्रकार जहां पर भी सीटें अवेलेबल हैं वहां पर सिलेक्शन की बातें की जाएंगी। तो अगर आप मेरिट लिस्ट में शामिल थे तो आप इस नौकरी में ज़रूर जुड़ें, क्योंकि ये नौकरी कभी भी अस्थायी हो सकती है। अधिक जानकारी के लिए वीडियो पे कमेंट कर सकते हैं जो भी आप पूछना चाहेंगे, और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना मित्रों। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।